नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS और मैं हूं आपके साथ मेघा। अपर्णा यादव सुर्खियों से एकाएक गायब सी हो गई हैं। चुनाव के दौरान जिस अपर्णा यादव से लगातार यादव परिवार को लेकर सवाल किए जा रहे थे, चुनाव के दौरान जिस अपर्णा यादव से बार-बार सवाल किया जा रहा था, चुनाव लड़ेंगी या नहीं, भाजपा से क्या उम्मीदें हैं, सपा में और भाजपा में क्या अंतर है, आपको ससुर ने रोकने की कोशिश नहीं की, ये तमाम सवाल हैं जिनसे अपर्णा यादव का सामना हुआ। लेकिन आज अपर्णा सुर्खियों से बिल्कुल गायब हैं। राजनीति कर रही हैं लेकिन Twitter के माध्यम से। योगी आदित्यनाथ की तारीफों के कसीदे पढ़ती हुई mulayam singh yadav की ये छोटी बहू अपर्णा Twitter के माध्यम से भरपूर नजर आ रही हैं। मंत्रियों के बीच जाकर उनके पारिवारिक कार्यक्रमों का हिस्सा बन रही हैं अपर्णा यादव और ये जानकारी भी अपने समर्थकों को दे रही हैं Twitter के माध्यम से। महिलाओं को लेकर एक सभा को संबोधित करने अपर्णा पहुंचती हैं और ये जानकारी भी देती हैं Twitter के माध्यम से। आज अपर्णा यादव के लिए वक्त बदल गया है, खबरों का रुख बदल गया है, लेकिन जो बयान उन्होंने चुनाव के दौरान दिए हैं वो आज भी यादव परिवार में तनातनी की खबरों को हवा ही देते हैं। आपको बता दें कि यादव परिवार फिलहाल एक बार फिर से बिखराव की स्थिति पर पहुंच गया है, क्योंकि शिवपाल यादव अपने भाई मुलायम और भतीजे अखिलेश के खिलाफ एक बार फिर से मोर्चा संभाल चुके हैं। शिवपाल यादव से हटकर अपर्णा यादव का एक इंटरव्यू हम आपके लिए लेकर आए हैं। mulayam singh yadav का तो साफ कहना है, उनके भाई और बेटे और बहू, इन सबके विवाद से वो अलग हैं, सपा संरक्षक हैं। जब बहुत ज्यादा जरूरत पड़ी तो जनता के बीच सपा की विश्वसनीयता को जिंदा करने के लिए पहुंचेंगे। शिवपाल यादव बिल्कुल क्लियर कह चुके हैं, विवाद के बीच बड़े भैया ने उनसे बात तक करने की कोशिश नहीं की। लेकिन आपको बता दें, जब अपर्णा यादव ने बागी होने का फैसला किया था तब mulayam singh yadav ने अपर्णा यादव को समझाने की कोशिश की थी। नेताजी ने चाहा था कि बहू बागी ना हो जाए और ये बात भी अपर्णा यादव ने खुद अपनी जुबान से कही है। अपर्णा का वो इंटरव्यू जिसमें वो अपने फैसले पर ससुर की प्रतिक्रिया के बारे में जानकारी देती हैं, चलिए आपको उसी इंटरव्यू से रूबरू करवाते हैं, सुनिए जरा। यादव परिवार के साथ अपर्णा यादव की तनातनी उस वक्त खुलकर सामने आई जब अपर्णा यादव भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गई। बीजेपी में अपर्णा यादव के शामिल होने के कयास तो काफी वक्त से लगाए जा रहे थे, लेकिन विधानसभा चुनाव से पहले भाजपाई रंग में रंग कर अपर्णा ने हर किसी के होश उड़ा दिए। अपर्णा के भाजपाई हो जाने से सबसे बड़ा झटका यादव परिवार को लगा है। mulayam singh yadav को लगा, अखिलेश यादव को लगा। अब इन झटकों से अलग विधानसभा चुनाव के दौरान aparna yadav से एक बार नहीं बल्कि बार बार सवाल यही किया गया, जब आपने भाजपाई होने का फैसला किया तो आपके परिवार का कैसा रुख था? क्या आपके ससुर मुलायम आपके फैसले से खुश थे? तो चलिए आपको बताते हैं भाजपाई हुई अपर्णा पर mulayam singh yadav का कैसा रवैया रहा। aparna yadav ने कहा, मुझे मेरे ससुर mulayam singh yadav का आशीर्वाद प्राप्त है। aparna yadav ने कहा, बीजेपी में मेरे आने का फैसला मैंने सबसे पहले नेताजी को ही बताया था और उसके बाद नेताजी ने मुझे बड़ा ज्ञान दिया। अपर्णा ने कहा, इंडियन फैमिली सिस्टम में जब लड़की की शादी हो जाती है तो ससुर आपके पिता समान हो जाते हैं। नेताजी ने मुझे खुश रहो का आशीर्वाद दिया। मैं वक्त वक्त पर उनके सामने अपनी बात रखती हूँ और उनकी बात सुनती हूँ। पिताजी हम बहुओं को कभी किसी चीज़ के लिए नहीं रोकते। वो ये नहीं कहते कि ये मत करो, वो मत करो। उनसे जब बीजेपी में जाने से पहले मुलायम सिंह से बातचीत का सवाल किया गया तो अपर्णा ने कहा, हाँ सवाल हुई थी। आपको बता दें, अखिलेश यादव से जब अपर्णा के फैसले पर सवाल किया गया था तो अखिलेश यादव ने कहा था, नेताजी ने अपर्णा को बहुत समझाने की कोशिश की। इस पर अपर्णा ने कहा, ससुर जी ने मुझे बहुत बड़ी राजनीतिक समझ दी है। उन्होंने मुझे इस बात को समझाया है कि परिवार अपनी जगह पर है और राष्ट्रवाद एक तरफ। मेरे लिए राष्ट्रवाद परिवार से ज्यादा अहम है और इसलिए मैंने बीजेपी में शामिल होने का फैसला किया।